Hello guys, welcome to Eduto Study Vines. आपके अपने चैनल Eduto Study Vines में आपका स्वागत है। जैसे कि हम लोग SSC GD के लिए जो अंकित भाटी सर की GK GS की बुक है स्पेशल 2025 की, उसका हम लोग सॉल्यूशन कर रहे हैं। और इसमें हम लोग हिस्ट्री ख़त्म कर चुके हैं और देखा जाए तो ज्योग्राफी में हम लोग चल रहे हैं। हिस्ट्री की मैराथन वीडियो है, आप जाके आप देख सकते हो, प्लेलिस्ट में जाके मैराथन भी देख सकते हो। मैथ्स की होती है, हिंदी की होती है, जो चैप्टर ख़त्म हो जाता है उसको मैं मैराथन में डाल देता हूँ। और ये हमारी जो है इंडियन ज्योग्राफी ख़त्म हो चुकी है। आज अब जो है हमारी चल रही है वर्ल्ड ज्योग्राफी, और वर्ल्ड ज्योग्राफी में भी हम लोगों ने जो है अच्छे खासे क्वेश्चंस कर लिए हैं। 140 क्वेश्चन टोटल ख़त्म हो चुके हैं। अगर आप प्रीवियस क्लासेस नहीं देखते हो तो आप देखो, ठीक है। और मैं बता दूं कि अगर आपको यही क्वालिटी में अगर आपको PDF चाहिए, जो क्वालिटी मेरे पास PDF है, ठीक है, और SSC GD के क्वेश्चन इसमें इंक्लूड है सारे के सारे, ठीक है। रोजगार विद अंकित की बुक है जो आपने ऊपर में देखा, तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको सारे के सारी बुक की PDF मिल जाएगी। आप जो है 7070494476 70704966 इस नंबर पे जो है आपको व्हाट्सअप करना है। क्या करना है? व्हाट्सअप करना है। आपको व्हाट्सअप मैसेज करना है, आपको जो है सारे के सारी बुक की PDF आपको अवेलेबल करा दी जाएगी, ठीक है। आपको घबराना नहीं है, बुक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि समय बहुत कम है और बुक के चक्कर में हम लोग टाइम अपना वेस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो 140 नंबर का क्वेश्चन हम लोगों ने स्टार्ट कर लिया था, और क्वेश्चन था हमारा 140वां कि पवनों का देश किसे कहते हैं, तो डेनमार्क को कहते हैं, और उसके हम लोगों ने एनालिसिस भी कर लिए थे, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन 141वें क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। वे ज्वालामुखी जो बहुत लंबे समय से उद्गारित नहीं हुए हैं लेकिन भविष्य में उद्गारित हो सकते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहते हैं प्रसुप्त ज्वालामुखी, यानी कि ऐसा ज्वालामुखी जो उद्गारित नहीं हुए हैं, मतलब अभी तक वो ज्वालामुखी अभी तक नहीं देखने को मिला है लेकिन भविष्य में हो सकते हैं, तो ऐसे को प्रसुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। तो इसके बारे में कुछ हम लोग डिटेल जो है सॉल्यूशन देखते हैं कि प्रसुप्त ज्वालामुखी के उदाहरण कौन कौन से हैं। वो है फ्यूजिमाया जो कि जापान में होगा, विसुवियस इटली में, <clears throat> नारकोंडम अंडमान निकोबार में। सक्रिय ज्वालामुखी वे ज्वालामुखी होते हैं जिनसे समय समय पर मैग्मा निकलते रहता है। उदाहरण के लिए माउंट एटना इटली की है, यानी कि सक्रिय ज्वालामुखी है। कोटोपैक्सी जो इक्वाडोर की है, और बैरन द्वीप अंडमान निकोबार की है, और मोना लाओ जो कि हवाई द्वीप की है। अगर आप नॉर्मली भी अगर पढ़ते होंगे ज्योग्राफी तो आपको इन सारे नाम के बारे में जानकारी होगी।
अगला है, जिस ज्वालामुखी में हजारों वर्ष से कोई उद्भेदन ना हुआ हो, ना ही भविष्य में ऐसा कोई संभावना हो, उसे मृत ज्वालामुखी कहते हैं। भाई जो आगे होगा ही नहीं तो उसे मृत ही कहेंगे, तो उसे मृत ज्वालामुखी कहते हैं। उदाहरण के लिए किलिमंजारो जो कि तंजानिया में है, यहाँ पे ऐसा कुछ भी जो है नहीं हुआ है, ना लावा निकला है ना कुछ, ना ही इन फ्यूचर निकलेगा। तो किलिमंजारो, पोपा जो कि म्यांमार में है, और एकांगुआ जो कि अर्जेंटीना में है, ये ज्वालामुखी है लेकिन इसमें कोई भी हलचल नहीं है, उद्भेदन होने की कोई संभावना ही नहीं है। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक भूकंप पृथ्वी की किस परत में होते हैं? देखिए, मध्य परत, आंतरिक कोर, स्थलमंडल या दुर्बलता मंडल। तो बताना हमें कि जो प्राकृतिक भूकंप होते हैं, नेचुरली जो हमारा अर्थक्वेक आता है वो कहाँ आता है? स्थलमंडल। कहाँ आता है? स्थलमंडल। तो भूकंपीय जो है तरंगे कौन कौन सी है? तो भूगर्भीय तरंगे होती है पी तथा एस तरंगे, और धरातलीय होती है एल तरंगे। ठीक है, तो हमें इनके बारे में जानना जरूरी है कि पी तरंगे क्या होगी, एस तरंगे क्या होगी और एल तरंगे क्या होगी। तो हमें पता है कि भूकंपीय जो है तरंगे वो दो प्रकार की होती है, एक होती है भूगर्भीय तरंगे, एक होती है धरातलीय तरंगे। ठीक है, तो चलिए पी के बारे में बात करते हैं, पी तरंगों के बारे में। तो पृथ्वी की सतह पर सबसे पहले पी तरंगे पहुंचती है। यह प्राथमिक तरंगे होती है, यह तरंगदैर्ध्य अनुदैर्ध्य होती है। यह ठोस, गैस और द्रव तीनों में गमन कर सकती है। कौन? पी तरंगे, ये तीनों में गमन करती है। और एस तरंगे होती है द्वितीय तरंगे होती है, यह अनुप्रस्थ तरंगे होती है, केवल ठोस माध्यम में गमन करती है। सॉलिड से एस से सॉलिड याद रखना, और एस सॉलिड मतलब क्या होता है? ठोस। तो हम लोग यहाँ से जान सकते हैं कि एस फॉर सॉलिड, ये सिर्फ ठोस में ही करेगा। ये ट्रिक मैंने बता दिया आपको। एक है एल तरंगे, यह सर्वाधिक विनाशकारी तरंगे होती है। भूकंप के अध्ययन को सिस्मोलॉजी कहते हैं। भूकंप को रिएक्ट स्केल पर जो है रिक्टर स्केल पे जो है मापा जाता है। सिस्मोलॉजी क्या होता है? भूकंप का अध्ययन। और एल तरंगे जो है बहुत ही विनाशकारी तरंगे होती है। तो हमें याद रखना पी तरंगे, एस तरंगे और एल तरंगे, PSL। उत्तरी पूर्वी पवनें कहाँ से उत्पन्न होती है? जो उत्तरी पूर्वी पवनें हैं वो कहाँ से उत्पन्न होती है? तो उत्तरी गोलार्ध के उष्णकटिबंधीय उच्च दाब कटिबंध से। ठीक है, ये पवनें स्थल से समुद्र की ओर चलती है। भारत में शीत ऋतु के दौरान उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाएं चलती है। उत्तर पूर्वी हवाओं का एक भाग बंगाल की खाड़ी के ऊपर चलता है, जिसका कारण कोरोमंडल तट पर वर्षा होती है। इसी के कारण जो है कोरोमंडल तट पर जो है वर्षा होती है। तो हमें ध्यान देना इन बातों पे। और अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन सा है? तो भूटान। किसकी दृष्टि से? क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो भूटान जो है 4 भारतीय राज्यों असम, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश की सीमा से मिलती है। तो भूटान किससे किससे मिलती है? असम से, सिक्किम से, पश्चिम बंगाल से और अरुणाचल प्रदेश से। भूटान की राजधानी जो है थिम्पू है। क्या है? थिम्पू है। भूटान को लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन कहा जाता है। भूटान को क्या कहते हैं? लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन कहा जाता है। हमें ध्यान देना इन बातों पे। मालदीव जो है इसकी राजधानी माले है। नेपाल की राजधानी काठमांडू है। काठमांडू में सार्क यानी कि सार्क किसको बोलते हैं? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन का मुख्यालय है। श्रीलंका की आधिकारिक राजधानी जो है श्री जयवर्धनेपुरा है, कोट्टे है, तथा वाणिज्यिक राजधानी जो है कोलंबो है। हमें पड़ोसी देश के बारे में इतना तो पता होना चाहिए। एल नीनो एक ऐसी घटना है जिसमें हर 2 से 5 साल में डैश तट यानी कि पेरू तट से गुजरने वाली ठंडी धाराएं स्थान पर गर्म महासागरीय धारा बहती है। देखो क्वेश्चन का लेवल देखो, अब वर्ल्ड ज्योग्राफी में किस लेवल का रहता है। तो <clears throat> किसका? पेरू का। एल नीनो एक प्रक्रिया है जिसमें पेरू के तट पर दक्षिण पूर्वी प्रशांत महासागर जल का तापमान, प्रशांत महासागर के जल का तापमान बढ़ जाता है। किसके द्वारा? एल नीनो की प्रक्रिया द्वारा। ठीक है, इस प्रक्रिया का भारतीय मानसून पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जैसे अकाल यानी कि <clears throat> अकाल पड़ना, बारिश नहीं होना, ये सब किसकी वजह से होता है? एल नीनो प्रक्रिया द्वारा। एल नीनो को ईशु शिशु कहा जाता है। एल नीनो को क्या कहते हैं? ईशु शिशु। ला नीना के प्रभाव से एल नीनो के ठीक विपरीत स्थिति उत्पन्न होती है। किसके? ला नीना के प्रभाव से। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सी एक कायांतरित चट्टान है? शैल, ग्रेनाइट, बलुआ पत्थर और क्वार्टजाइट। तो जो आपका कायांतरित चट्टान जो है वो है क्वार्टजाइट, क्वार्टजाइट। ठीक है, तो क्वार्टजाइट जो है आपका जो है कायांतरित पत्थर है। कायांतरित चट्टान जो है उसके उदाहरण कौन कौन से हैं? स्लेट है, संगमरमर है और या फिर क्वार्टजाइट है, ये कायांतरित चट्टाने हैं। बलुआ पत्थर एक खंडित तलछटी चट्टान है तथा यह एक अवसादी चट्टान है। ग्रेनाइट आग्नेय चट्टान है। ग्रेनाइट कैसा है? वो आग्नेय चट्टान है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य पृथ्वी से लगभग डैश किलोमीटर यानी कि 150 मिलियन, 50 मिलियन जो है दूर है। तो इसके बारे में कुछ जानते हैं। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर लगभग 8 मिनट 20 सेकंड में पहुंचता है। प्रकाश मंडल का वह बाहरी भाग जो केवल सूर्य ग्रहण के समय दिखाई देता है उसे कोरोना या किरीट कहा जाता है। तो कोरोना तो सुना होगा आपने, कोरोना वायरस ने बहुत मतलब आप सब रूबरू हो, तो उसको क्या कहाँ से ये नाम लिया गया है? प्रकाश मंडल का वह बाहरी भाग जिसमें सूर्य ग्रहण के समय दिखाई देता है उसे कोरोना कहते हैं या फिर किरीट कहते हैं। सूर्य की वर्तमान आयु जो है 4.7 अरब वर्ष है, यानी सूर्य की हम लोगों ने आयु तक जो है हम लोगों ने काउंट कर लिया। अगला क्वेश्चन है, गर्म महासागरीय धाराएं के निकट उत्पन्न होती है। किसके निकट उत्पन्न होती है? गर्म महासागरीय धाराएं डैश के निकट उत्पन्न होती है और ध्रुवों की ओर गतिमान होती है। तो ये जो होती है आपकी भूमध्य रेखा, किसमें? भूमध्य रेखा। अब चलिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन हम लोग करते हैं, ध्यान सुनिएगा। तो कुछ इसका डिटेल सॉल्यूशन कहता है कि गर्म महासागरीय धाराएं निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश की ओर गमन करती है, निम्न से उच्च की ओर, एवं इन जलधाराओं का तापमान मार्ग में आने वाले जल के तापमान से अधिक होता है। यह भूमध्य रेखा पर उत्पन्न होती है। अब प्रमुख धाराओं की बात कर लेते हैं कि कौन धाराएं गर्म है, कौन धाराएं ठंडी है। तो अटलांटिक महासागर की धाराएं की बात करते हैं। गल्फ स्ट्रीम गर्म है, ब्राज़ील धारा गर्म है, केनरी धारा ठंडी है और लैब्राडोर धारा जो है वो ठंडी है। केनरी और लैब्राडोर धारा ठंडी है। प्रशांत महासागर की धाराओं की बात करते हैं। क्यूरोशियो जो कि जापान की धारा है वो गर्म है, क्यूरोशियो गर्म है। और हम्बोल्ट और क्यूराइल, हम्बोल्ट और क्यूराइल क्या है? ये ठंडी है, प्रशांत महासागर की धारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा संरक्षण की एक विधि है? शेल्टर बेल्ट नहीं, इंटरक्रॉपिंग नहीं, रॉके डैम नहीं, सीढ़ीदार खेत बनाकर। बिल्कुल, मृदा अपरदन अगर रोकना है आपको <clears throat> तो सीढ़ीदार खेत बनाना पड़ेगा ताकि एक से मिट्टी आके दूसरे में कम से कम दूसरे खेतों में रह जाए। ये पहाड़ी इलाकों में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो मृदा संरक्षण से तात्पर्य उन विधियों से है जो मृदा को अपने स्थान से हटने से रोकती है। मृदा संरक्षण की विधियां जो है वनों की रक्षा, वृक्षारोपण, बांध बनाना, भूमि उद्धार, बाढ़ नियंत्रण, सीढ़ीदार खेत बनाना आदि है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जो है कौन सी श्रीलंका की पहली आधिकारिक भाषा है? तो सिंहली। सिंहली जो है वो श्रीलंका की पहली आधिकारिक भाषा है। भूटान की जो है राजभाषा है वो है जोंखना और इजराइल की भाषा जो है वो है हिब्रू। भूटान की है जोंखना। हमें अपने आस पड़ोस के देश के भाषाओं के बारे में पता होना चाहिए। आधिकारिक भाषा पहली श्रीलंका की कौन सी है वो है सिंहली और भूटान की कौन सी है जोखना। हमें ये पता होना चाहिए। क्यों यार बैक क्यों हो रहा है? देखो कितना दिक्कत होता है ना, मोबाइल से पढ़ा रहे हैं। अगला है लेब्राडोर सागर और भूमध्य सागर किस महासागर का हिस्सा है? तो अटलांटिक का हिस्सा है। ये कल भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, लेब्राडोर और भूमध्य सागर किस महासागर का हिस्सा है? तो अटलांटिक महासागर का हिस्सा है। लेब्राडोर सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर का एक भाग है। लेब्राडोर सागर जो है वो उत्तरी अटलांटिक, किसकी? अटलांटिक की का एक भाग है। तो भूमध्य सागर अटलांटिक महासागर से संयोजित एक सागर है जो भूमध्य बेसिन से घिरा हुआ है। अटलांटिक महासागर की प्रमुख ठंडी धाराएं कौन सी है? लेब्राडोर की धाराएं, कनारी और फॉकलैंड की धाराएं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है प्यूर्टो रिको खाई, प्यूर्टो रिको ट्रेंच जिसको बोलते हैं, वो किस महासागर में है? ये भी अटलांटिक महासागर में है। अब महत्वपूर्ण बिंदु की तरफ बात करते हैं। मरियाना ट्रेंच जो है पृथ्वी का सबसे गहरा गर्त है। मरियाना ट्रेंच जो है फिलीपींस के पूर्व में स्थित है। कुछ और अन्य गर्त के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। तो टोंगा विश्व का दूसरा गहरा गर्त कौन सा है? प्रशांत महासागर। सुंडा या जावा हिंद महासागर। मिंडनाओ प्रशांत महासागर, मिंडनाओ प्रशांत महासागर। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का एक पारंपरिक स्रोत है? कोयला। क्या है? कोयला। यह जो है ऊर्जा का एक पारंपरिक स्रोत है, ठीक है, प्राकृतिक स्रोत है और पारंपरिक स्रोत है। ऊर्जा का एक पारंपरिक स्रोत कोयला है। पारंपरिक स्रोतों के कुछ उदाहरण कौन कौन से हैं? पेट्रोलियम है, लकड़ी है, चारकोल, सूखा गोबर, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस। ये सभी क्या है? पारंपरिक स्रोत हैं ऊर्जा के। अगला क्वेश्चन है नहर की एक जल ग्रीवा यानी कि चैनल जिसको बोलते हैं, जहां पानी को बलपूर्वक उत्थान द्वारा भूमि के ढलान की विपरीत दिशा में प्रभावित किया जाता है, डैश कहलाती है। तो उसे कहते हैं उत्थान प्रणाली। क्या कहते हैं? उत्थान प्रणाली। तो नहर की एक ग्रीवा या चैनल जहां पानी को बलपूर्वक उत्थापन द्वारा भूमि के ढलान की विपरीत दिशा में प्रभावित करना उत्थान प्रणाली कहलाती है। किस श्रेणी को ऊपरी एशिया की रीढ़ के रूप में जाना जाता है? किस श्रेणी को जो है आपको ऊपरी एशिया की रीढ़ के रूप में जाना जाता है? वह है काराकोरम श्रेणी। कौन सी है? काराकोरम श्रेणी। चलिए हम लोग डिटेल्ड सॉल्यूशन देखते हैं इसका।
काराकोरम श्रेणी जो है हिमालय पर्वत का एक भाग है। इसका प्राचीन नाम कृष्णगिरी था। काराकोरम जो है करगिज शब्द का मतलब भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है काली भूरी मिट्टी। इसका विस्तार भारत, पाकिस्तान तथा चीन में है। इसे उच्च एशिया का रीढ़ भी कहा जाता है, है ना, उच्च एशिया का रीढ़ कहते हैं। भारत एवं उत्तरी पर्वतीय प्रदेशों को मतलब निम्नलिखित भागों में बांटा गया है: ट्रांस हिमालय, वृहद हिमालय और आंतरिक हिमालय, लघु हिमालय या मध्य हिमालय, बाह्य हिमालय अथवा शिवालिक हिमालय और उत्तर पूर्वी हिमालय। ठीक है, तो ट्रांस हिमालय एक अलग हुआ, बृहद हिमालय या आंतरिक हिमालय दोनों एक ही होते हैं, लघु हिमालय या मध्य हिमालय ये दोनों एक है, बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय ये दोनों एक है और उत्तरी पूर्वी हिमालय। टोटल 5 प्रकार के हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। समुद्री निकायों और समुद्र में डैश पानी होता है, खारा। याद रखिएगा, समुद्र के निकाय हो चाहे समुद्र हो, सब में खारा पानी पाया जाता है। तो समुद्री निकायों और समुद्र का पानी खारा होता है क्योंकि इसमें लवण पाए जाते हैं, सोडियम और क्लोराइड जो नमक बनाते हैं ये समुद्र में कई सालों तक वहीं जमा रहते हैं, इसलिए ये पानी खारा हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, सारे सौरमंडल के बाहर निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा ग्रह है जो आमतौर पर हमारी आकाशगंगा में किसी अन्य तारे की परिक्रमा करता है? वो है एक्सोप्लेनेट। कौन सा है? एक्सोप्लेनेट। एक्सोप्लेनेट जो है वो हमारे सौरमंडल के बाहर जो है किसी और आकाशगंगा की जो है परिक्रमा करता है। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रहों, धूमकेतुओं, उल्का पिंडों, अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को सौरमंडल कहते हैं। सौरमंडल में 8 ग्रह हैं: बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। शुक्र सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। बुध, शुक्र, शनि, बृहस्पति और मंगल को खुली आंखों से देखा जा सकता है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला पॉइंट कि खुली आंखों से आप किन ग्रहों को देख सकते हो। खुली आंखों से आप बुध, शुक्र, शनि और बृहस्पति को हम लोग खुली आंखों से देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस प्रकार की मिट्टी में पानी की अधिकतम मात्रा बनी रहती है? तो चिकनी मिट्टी में। चिकनी मिट्टी में पानी की अधिकतम मात्रा बनी रहती है। पानी की सबसे अधिकतम मात्रा काली मिट्टी में विद्यमान होती है। काली मिट्टी को स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं। काली मिट्टी के बाद चिकनी मिट्टी में पानी की अधिकता होती है। जिस फसल को उगने के लिए अधिक पानी की आवश्यकता होती है, जैसे धान, चिकनी मिट्टी में बोए जाते हैं। यानी कि सबसे ज़्यादा तो काली मिट्टी में होता है, लेकिन इन ऑप्शंस में से चिकनी मिट्टी में सबसे ज़्यादा होता है। सबसे ज़्यादा चिकनी मिट्टी, सॉरी काली मिट्टी, उसके बाद चिकनी मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, महाबेली गंगा जो है श्रीलंका की सबसे बड़ी नदी है। कहाँ की? श्रीलंका की। अरब सागर का कौन सा द्वीप भारत कौन सा द्वीप देश भारत का पड़ोसी है? अरब सागर का कौन सा द्वीप देश? तो मालदीव। कौन सा? मालदीव। ये मालदीव क्या है? एक द्वीपीय देश है। हम लोगों ने भारत के भूगोल में हम लोगों ने ये पढ़ा था। फिर से क्वेश्चन रिपीट कर दिया है बोल के कि ऐसा बोला गया कि ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का है, लेकिन हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। अगर आप पुरानी क्लासेस नहीं करते हो तो करो। दक्षिण में समुद्र पार हमारा पड़ोसी देश मालदीव, जो लक्षद्वीप समूह के दक्षिण में स्थित है, यह अरब सागर में है। मालदीव अरब सागर में स्थित है। मालदीव के 1200 प्रवाल द्वीपों में से केवल 202 द्वीप ही निवास है। तो 1200 वहाँ पे द्वीप है टोटल, कहाँ पे? मालदीव में। लेकिन 202 द्वीपों पर ही हम लोग निवास कर सकते हैं। तो आज का हमारा 20 क्वेश्चंस का टारगेट खत्म हुआ। कल जो हम लोग 161वां क्वेश्चन जो है हम लोग करेंगे। मैं फिर बता दूं कितना अच्छा क्वालिटी में पीडीएफ है। उसी तरह हमारे पास Hindi, reasoning, GK GS, static GK और मैथ्स सबका जो है पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो SSC GD के लिए आपको 5 बुक जो है तैयार करना ही करना है अगर आपको स्कोर करना है। इन पांचों बुक का पीडीएफ आप ले सकते हो 7070494476। आप इस पर व्हाट्सअप मैसेज करना और आपको ईजिली जो है पांचों बुक का पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। चलिए ऑल the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम लोग जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पुरानी वीडियो देख लीजिए। SSC GD का रामबाण करवा रहा हूँ, कोई फालतू चीज़ें नहीं। चलिए बाय बाय।